The ultimate Indian में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। मेरा गला थोड़ा बैठा हुआ है, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, पर आज भी मैं पांच डेवलपमेंट के न्यूज़ लेके आ चुका हूँ west bengal से। पहला अपडेट है दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता ही है, west bengal पूरे इंडिया का दूसरा सबसे बड़ा एमएसएमई स्टेट है, यानी कि माइक्रो, स्मॉल और मीडियम बिजनेसेस में west bengal इंडिया का नंबर टू है। और इसको और आगे बढ़ाने के लिए west bengal गवर्नमेंट ने अमेजॉन के साथ एक डील साइन किया है। इस डील के तहत अमेजॉन west bengal के अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में ई कॉमर्स एक्सपोर्ट हब बनाएगी, जिसके थ्रू ऑल ओवर वर्ल्ड में west bengal के जो प्रोडक्ट्स हैं, जो west bengal में बनते हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स, वो ऑल ओवर वर्ल्ड में डिलीवर हो पाएंगे। अमेजॉन और west bengal गवर्नमेंट मिलके पूरे west bengal में जितने भी एमएसएमईज है, यानी कि माइक्रो, स्मॉल, मीडियम जितने भी एंटरप्राइजेस है, बिजनेसेस है, उनको एजुकेट करेगी, उनको ट्रेन करेगी, उनके क्लासेस होंगे प्रॉपर, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग होगी और उनको सिखाया जाएगा कैसे वो अपने प्रोडक्ट अमेजॉन के थ्रू पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में बेच सकते हैं और प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। इसके अलावा अमेजॉन जितने भी एमएसएमईज हैं पूरे west bengal में, उनको हेल्प करेगी मार्केट करने में, उनका प्रोडक्ट पैकेजिंग करने में, पैकेजिंग कैसे सुंदर तरीके से किया जाए, कैसे अपने प्रोडक्ट के कैटलॉग्स छापे जाए, प्रिंटिंग फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करेगी अमेजॉन। इसके अलावा बहुत ही बड़ी चीज़ की टैक्स एजुकेशन देगी, जितने भी एमएसएमईज हैं उनको लीगैलिटीज़ के बारे में समझाएगी, पढ़ाएगी, ट्रेनिंग देगी अमेजॉन। उसके बाद पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में एक्सपोर्ट करने के लिए तैयार करेगी west bengal के छोटे-छोटे बिजनेसेस को। दोस्तों, इसमें west bengal के एमएसएमईज को बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा और west bengal की इकोनॉमी ज़रूर बूस्ट होने वाली है इससे। दूसरा अपडेट है Singapore based real estate company से, जिसका नाम है यूनिवर्सल सक्सेस एंटरप्राइजेस लिमिटेड, जिनके चेयरमैन है प्रसून मुखर्जी। उन्होंने दोस्तों डील साइन की है west bengal गवर्नमेंट के साथ 2000 करोड़ का डेटा सेंटर बनाने के लिए न्यू टाउन में। अगर दोस्तों ये डेटा सेंटर बन जाता है न्यू टाउन में, तो डेटा के क्षेत्र में, डेटा के फील्ड में एक बहुत ही बड़ा कदम होने वाला है। पर दोस्तों प्रसून मुखर्जी ने कहा है सबसे पहले केबल लैंडिंग प्रोजेक्ट्स जो है west bengal में वो पूरे होने चाहिए, उसके बाद ही ये जो डेटा सेंटर बनाने का प्रोसेस है ये स्टार्ट हो पाएगा, क्योंकि उसके लिए डेटा सेंटर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि डेटा लैंडिंग प्रोजेक्ट्स है, जो कि 2023 के बंगाल ग्लोबल समिट में, बिजनेस ग्लोबल समिट में वादा किया गया है, वो पूरा होने के बाद ही डेटा सेंटर बन पाएगा west bengal में, ताकि कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा पावरफुल हो पाए। हम दोस्तों ये बता देना चाहते हैं कि दीघा में ऑलरेडी एक स्टेशन बनने के प्रोग्रेस में है। तीसरा एक बहुत बड़ा खबर आ रहा है नॉर्थ बंगाल के लोगों के लिए, स्पेशली दार्जिलिंग के लोगों के लिए।
ममता बनर्जी ने आईटी सेक्रेटरी राजीव कुमार को ये जिम्मेदारी सौंपी है कि नॉर्थ बंगाल में एक जगह ढूंढे जहां पे IT hub बनाया जा सके। west bengal की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने राजीव कुमार को कहा है कि west bengal गवर्नमेंट पूरा इन्वेस्टमेंट करेगी, नॉर्थ बंगाल में एक IT hub बनना चाहिए और अगर वो IT hub बनता है तो पूरे नॉर्थ बंगाल के लोगों को बहुत ही ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी और एक और IT centre बनेगा west bengal में। इसके लिए ऑलरेडी निरीक्षण जारी है दार्जिलिंग में, कालिम्पोंग में और मिर्क में। चौथा अपडेट है और आज का आखिरी अपडेट है कि पूरे west bengal में west bengal हैंडीक्राफ्ट एक्सपो 2023 स्टार्ट हो चुका है, जो कि 17 दिसंबर तक चलेगा। अलग अलग जगहों पे ये एक्सपो हो रहा है, पर जो सबसे बड़ा एक्सपो है वो कोलकाता के न्यू टाउन में हो रहा है। इसके अलावा सिलीगुड़ी, पूर्व बर्धमान, पश्चिम बर्धमान, बोलपुर और बांकुरा में भी ये इवेंट हो रहा है, ये एक्सपो हो रहा है। 2021-22 में करीब करीब 8000 आर्टिस्टों ने पार्टिसिपेट किया था और करीब करीब 73 करोड़ का सेल हुआ था, यानी 73 करोड़ के प्रोडक्ट बिके थे। 2022-23 में ये संख्या ज़रूर कम हुई, 6000 आर्टिस्टों ने पार्टिसिपेट किया और 63 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, इतने का सामान बिका। 2023 में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये आंकड़ा 100 करोड़ छुएगा। तो अगर आप आसपास रहते हैं, जाने में इच्छुक है, तो प्लीज़ जाइए और कुछ ज़रूर खरीद के लेके आइए। तो और ऐसे अपडेट्स जानने के लिए, west bengal से रिलेटेड चीज़ें जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। जय हिंद।